गरीब की बारिश अगर इसी तरह काम पर नहीं गया तो दो वक्त की रोटी का जुगाड कैसे होगा अरे तुम चिंता क्यों करते हो बारिश का क्या है एक आद दिन में रुक जाएगी और उसके बाद में फिर से काम शुरू हो जाएगा अरे तीन दिन तो हो गए बरसा तो रुक ही नहीं रही है और आगे भी रुकने के कोई आसार नहीं दिख रहे तो क्या हुआ तुम्हारा काम बंद हुआ है ना मैं तो अभी भी लोगों के घर जाड़ू पोछा करने जाती ही हूँ मेरे पगार से कुछ दिन दो निकली जाएंगे अरे घर का खर्चा तो हम किसी तरह चला लेंगे जानकी लेकिन यह जो च्छत टपकर रही है इसका क्या करेंगे ये बात तो आपकी सही है हमारी जोपड़ी अब काफी पुरानी हो चुकी है और इसके छपपर में भी कई सारे छेद हो गये है रात भर पानी तपकता रहता है अरे मैं भी इसी बात से बहुत परिशान रहता हूँ कहीं किसी दिन ज्यादा बारिश आ गई तो हमारी जोपड़ी तूट कर बिखर न आ जाए राम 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 ऐसी अशुब बाते क्यों करते हो अरे ऐसा कुछ नहीं होने वाला यह जोपड़ी ही तो हमारा सब कुछ है अगर यही नहीं रही तो हम जाएंगे कहा ठीक है जानकी, जब तुम्हारी पगार मिल जाएगी, तो कुछ पैसे बचा कर जोपड़ी के छपपर की मरमत करवा लेंगे शायद हमारी परिशानी कुछ कम हो जाए ठीक है जी, अब ना ज्यादा परिशान मत हो, ये लो खाना खालो और सो जाओ, सुबह मुझे भी जल्दी काम पर जाना है जानकी और कालू अपनी जोपड़ी में सो गए, राट को अचानक से बहुत तेज बारिश शुरू हो गई धीरे धीरे बारिश का पानी कालू की बस्ती में भरने लगा, पानी भरते भरते जोपड़ी के बाहर तक पहुच गया था, सुबह के वक्त जब कालू और जानकी सो कर उचे ए भगवान ये क्या हो गया बारिश का पानी तो हमारे घरों तक पहुँच चुका है अब मैं काम पर कैसे जाओंगी रहने दो जानकी तुम आज काम पर मत जाओ ऐसे पानी से निकल कर जाओगी और विमार पड़ गई तो लेने के देने पड़ जाएंगे लेकिन अगर नहीं गई तो मालकी इन लोग नाराज हो जाएंगे आप जानते हैं न बड़ी मुश्किल से एक दिन की छुटी भी नहीं देती है अरा लेकिन जानकी जोपड़ी के बाहर तो पूरी बस्ती में पानी बरा है तुम जाओगी कैसे जानकी जैसे ही तैसे करके काम पर चली जाती है लेकिन अगले दिन फिर से बहुत ज्यादा बारिश होती है और बस्ती में ज्यादा पानी भर जाता है अगले दो दिन तक तेज बारिश होने की वज़े से जानकी, कालू और आसपास की बस्ती में रहने वाले सबी लोगों की घरों में पानी भर जाता है जिसकी वज़से जानकी काम पर नहीं जा पाती और तीन दिन के बाद जैसे ही जानकी काम पर पहुंचती है तुम जानती भी हो तीन दिन से कितनी परिशानी हो रही है मुझे सारा काम मुझे खुद करना पड़ा माफ करतीजी मलकिन जी पर मैं क्या करती आने के लिए रास्ता ही नहीं था सब जगा पानी भरा हुआ था बहाने तो तुझे बहुत बनाने आते हैं जान की देख अगर अगली बार ऐसा किया ना तो फिर काम से हमेशा के लिए छुटी अर नाना माल की नैसा मत कीजिए बारिश के वज़े से मेरे पती की मचदुरी भी छुट गई है बड़ी मुश्किल से घर में दो वक्त खाने की रोटी का जुगार हो पाता है आप उजे काम से निकाल देंगे तो हम क्या खाएंगे अगर इतनी ही चिंता है तो फिर रोजाना काम पर आया करो चलोग जल्दी से जाकर घर का सारा काम करो बारिश रुपने का नाम ही नहीं ले रही थी पूरे शहर में बार जैसे हालात बन गए थे लेकिन नौकरी जाने के डर से जान की किसी तरह रोज काम पर जाती थी एक दिन जब जान की काम करके अपनी घर लोट आई तो अचानक उसकी बस्ती में कुछ लोगों का शोर सुनाई दिया अरे लगता है बाहर कुछ हुआ है मैं जाकर देखता हूँ हाँ हाँ पता तो कीजिए ये बस्ती में लोग इतना शोर क्यों कर रहे है बाहर जाकर कालू ने एक आदमी से पूछा अरे क्या हुआ भाई इतना शोर क्यों मचा रहा है अरे क्या बताये भाया अपने बस्ति के बार एक पूल तूट गया है और वहाँ पर एक कार फसी है थोड़ी देर में अगर किसी ने नहीं बचाया ना तो वो कार पानी में बैह जाएगी ये क्या कह रहे हो भाया कार के अंदर कोई है क्या कालू उस जगह पर पहुँचता है जहां वो औरत कार में फसी हुई थी वहाँ पर पानी का बहाँ बहुत तेज था और सारा पानी कालू की बस्ति की तरफ ही आ रहा था कालू ने एक बड़ी सी रसी को पेड़ से बान दिया और दूसरे सीरे को कार की तरफ फैंक दिया और उस औरत को रसी के सहारे बहार आने के लिए कहा तब ही वहाँ जानकी भी दोड़ती हुई आई और ये तो मेरी मालकीन है जिनके यहां में काम करने जाती हूँ और मैडम जी आप डरियेगा मत आपको कुछ नहीं होगा आपकी गाड़ी को भी मैंने रसी से बान दिया है थोड़ी दिर में पानी का बहाव कम हो जाएगा फिर हम आपकी कार को भी बहार निकाल लेंगे क्या तुम जानकी के पती हो? हाँ हाँ जानकी मेरी ही पत्नी है आपके यहां काम करती है न? लेकिन मेम साब आप यहां पानी में कैसे फस गई? अब क्या बताओं? मैं अपनी सहलियों के साथ पिक्निक पर गई थी वहीं से लोट रही थी अचानक पानी का बहाव तेज हो गया और मेरी गाड़ी फस गई और कोई बात नहीं मालकी अब ना आप बिल्कु सुरक्षित है मैं तो बहुत बुरी तरह डर गई थी कबसे मदद के लिए चिला रही थी लेकिन कोई मेरी मदद के लिए नहीं आया भला हो तुम्हारा पति का जिसने मेरी जान बचा ली लेकिन जानकी मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत व्यावार किया इतने खराब मौसम और बार्ड में भी तुम्हें काम पर आने के लिए कहा नौकरी से निकालने की धमकी भी दी और तुमने, तुमने मेरी जान बचाई, मुझे माफ कर दो अर कोई बात नहीं मालकिन, आपके जान बचाना तो हमारा धरम था देखो जानकी, तुम्हारी जोपड़ी में जोबी नुकसान हुआ है, उसके लिए मैं तुम्हें पैसे दूगी आज तुम्हारे पती ने मेरी जान बचाई है, और आज के बाद मैं तुम्हें कभी भी नौकरी से निकालने की धम की नहीं दूगी आज मैं तुम्हारी परिशानी को अच्छी तरह समझ चुकी हूँ, हम जैसे पैसे वाले लोगों के लिए अपने घर में बैठ कर बारिश का मजा लेना बहुत आसान है लेकिन तुम गरीब लोगों के लिए बाड़ और बारिश काफी परिशानी खड़ी कर देते हैं, ये बात मुझे आज अच्छी तरह समझ आ गई है आपका बहुत बहुत धन्यवाद मालकिन